ich गुंक estokay इम ernासकार स्वावाएत हैं आप सभी का हमारे इस नय Не मंचो किस्व का कहानियों का मनु रंजन का आप सभी ना में इतने सालों से मण रंजय करहूं हैं और हम सब एक कुप दूसरे को इतने वर्ष्णों से जानते हैं आपने मेरे कितने सारे शोज देखे फिल्में देखी और भी बहुत सारे कलाकारों के शोज और फिल्में देखे और अपना मनोरंजन किया इस मंच पर हम आपका मनोरंजन करेंगे नए तरीके से और उसका शुभारंब करेंगे जिन कहानियों को दे बबात करेंगे मेरे सबसे प्रियशो आप सबके सबसे प्रियशो सिया के राम से उसकी यात्रा से प्रभु श्री राम के आशिरवा से प्रारंब करेंगे कि कैसे सिया के राम बनाया गया गड़ाया गया और कैसे बहुत सारी कहानिया उसके पीछे की मज़ेदार कहानिया अपके साथ तो आईये चलते हैं SIA के RAM की यात्रा पर और इस यात्रा में मेरे साथ एक बहुत ही मननुरंजक बहुत ही सुल्जे हुए बहुत ही सहज बहुत ही विचारों के धनी बहुत ही संगीन लेकिन उतने ही शैतान मेरे मित्र और SIA के RAM के इंसेप्षिन से जुड़े हुए चानल की तरफ से जुड़े हुए क्र § अनिमेश वरमा के साथ तो आए चलते हैं सिया के राम की आत्राबर आद मेरे साथ अनिमेश वरमा है और क्यों है ये बताता हूँ इसलिए आये हैं इमेश हमारे साथ में क्यों क्योंकि हाली में फिलमादी पूरुश रिलीज होई और जब से उसके ट्रेलर उसके प्रोमोज आने लगे हैं तब से सिया के राम जो की में रशो था 2015-2016 में आया था जिसमें मैंने राम का किरधार ने बाया था उसकी चर्चा फिर से घरम हो गई बहुत सारे मैसेज्जे सोशल मीडिया पर डी-े-म्स में मैसेज़ेस में बहुत सारे लोगों ने मुझे किये फिर से सिया के राम की तारीफ करते हुए फिर से उसे remember करते हुए बहुत सारे लोगों ने फिर से उसे देखना शुरू किया तो एक चीज मेरे दिल में घर कर गई कि ऐसा क्या था सिया के राम में जो आज भी इतना प्रासंगिक है रमायन थी सिया की दृष्टी से लेकिन वो आज भी इतनी प्रासंगिक क्यों है उसे आज भी इतना पसंद क्यों किया जाता है आज भी इतने सारे देशों में इतने सारे प्रांतों में वो बार बार देखा जाता है और पसंद किया जाता है भारत में भी जहां उसका 5-6 बार ही रन हो चुका है मैं मैं साउथ इस्ट एशिया की बात करूँ या मिडल इस्ट की बात करूँ मतलब यह बहुत सर्प्राइजिंग था मेरे लिए कि सिया के राम मिडल इस्ट में बड़ा पॉपिलर है हाँ जी तो प्रश्ण मेरा यह है कि उसकी रामायन कही रामायन? क्योंकि और भी बहुर सारी कहानिया थी बहुर सारी कहानिया है पहले बन चुक है कितनी बार हमानुए महा भारत सब बन चुके quindi है कि पर से रामायन कहनी चाहिए Well, ईसके पीछे रामायन यह था कि हम हम स्टार में देवों के देव महादेव हमें कर लिया था और बहुत सक्सेस्फुल ही किया था लोगों को बहुत अच्छा लगा शिफ पर पहले भी काम हो था लेकिन जिस तरीके से हमने काम किया उसने एक एक स्तर उसका उंचा किया तो लोगों की एक्सपेक्टेशन थी कि हम हमें और माइफिलोजी हमारे बोस के मैनेजमेंट की एक्सपेक्टेशन थी कि हमें माइफिलोजी में और काम बना चाहिए और क्योंकि हमने माइफिलोजी को बहुत गंभीरता से लिया था तो यह बहुत बड़ा चैलेंज था कि क्या हम रामायन के साथ ऐसा कर सकते हैं रामाय से कहा जा सकता है रामायन के साथ खूबसुरत बात है कि उसमें इतनी सारी कहानियां कि आप हर पॉंट अब व्यू से आप रामायन की तानी एक नए तरीके से कह सकते हो बिनना कुछ जादा हिलाय केरेक्टर के साथ खेले तो हमारे लिए चैलेंज था और हमें यह चैलेंज हम आपा थे हुमें लगा की करते हैं रामायन सीटा के पॉंटो जिसे तो आ यह इसे हम लोग अने शुरू किया थे चो सीटा के पूंटो रामायन कहनी थी आपको पिर बारे आजी उसकी कास्टिंग के तो सीटा डाम कि थे था आपれた मैं पूछ रहु कि जब इस तरह केहते हैं तो क्या होता है की सबसे पहले पिर धिमाग में आता है की बहुत जब सबसे पढल सब्सक्राइब क्या होता है कि मैं यह इस शीरियसिटें ची आप से कनेकरें कि माइतोलोजी करने का एक सिंपल फॉर्मूला यह होता है, जो मुझे एज़ लगता है कि आप उसकी आत्मा से मत खेलिए, और आपके पास एक बना बनाया किरदार है, जो आपके मावाप ने, आपके दादा ने, आपकी नानी ने, आपकी दादी ने, पूरवजो ने हमें बता हमारे राम ऐसे हैं, अट गहरे कि एक जो राम है वो खूपसूरत आँख है, राम इस दुनिया के सबसे खूपसूरत मनुष्य है, उनके चेहरे पे इतनी शान्ती है कामनेस है,几ों बश्क बिन बहुएre को देख के अपना दुख भूल जाते हैं, यह हमारे के लोग़ बत वाद आपको सिर्फ वो आपको इतनी मेहनत करनी है कि आपका राम आपके इस बने बिनाए उस पैरमिटर में आता है यह नहीं आता है तो हम एक ऐसे राम की तलाश कर रहे थे और हम स्थिल जब जिटना गंबीर हो के आपकी कास्टिंग जास्ट कि तो आपक दो तूह से उसक्सागरी कि एक नहीं था तक दोनोंłości कि लेकशिए और grandi सक rhetoric थे Creative काक्व कुछ पर अप वार मुझे से यतना ध्यान है मेरे पास जब में तैयारेनीन take करने के मुझे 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 इसा लग रहा है कि मैं राम के करदार में शायद फिट नहीं होता हूं तो मुझसे बात होने है तुम ऐसा क्यों लगा कि राम के करदार में तुम फिट नहीं होते है क्यों कि हमें यह लगता था कि तुम हर तरीके से राम के करदार में फिट होते प्रेजन जैसे मैंने बताया कि एक एक ऐसी चवी एक ऐसा चेहरे जिस में बहुत सौमिता है, बहुत शांती है। आशी शर्मा के चेहरे में वह चीज थी, उसके आखों में वह कमपैशन था, वह प्रेम दिखता था, और उस प्रेम के साथ देखता था, आप किसी और के दुख को, वह तो मैं शार्दी सुदा हूंना, इसले दर्थ दिखे गए, दूसरा की अम, दूसरा कि वो जो एक आत्मेता होती है पूरी उस पूरी चभी में जो आत्मेता होती है वो हमें तुम्हारे अरावर कहीं नहीं देखा सीता के कास्टिंग भी बहुत मुश्किल थी। मतलब लास्ट मुमेंट तक चलती रही शूट के बिलकुल गार्जिलिंग जा रहा थे और जिस दिन हम पहुचे थे उस दिन तक हमारी कास्टिंग नहीं हुई थी और हमारी शूट थी तो इस तरह से हमने और यह रीजन्स थे हमें लोगों को बड़ा उत्सुकता जानने में कि मुझे खुदे जानने में हम जब पुरा प्रोसेस कर रहे थे तो मतलब जितना मुझे समझ माया कि जब मुझे अप्रोच किया गया था उसके भी डेढ़ साल पहले से कास्टिंग चल मैं आपको बलें मैं तो मुझे ऐसा लगा और वो ऐसी थे कि मैं रामायन कर रहा हूं तू मेरा राम है तो तुझे करना है मैं आपको क्यों राम लगता हूं तो यह रीजन्स से मुनों ने दिये कि you know there is truth in your eyes और वो सच्चा ही है तेरी आँखों में और आत्मियता है प्रेम है calmness and all that नेजी सिंदेगी में मैं वैसा बिल्कुल नहीं हूं इसलिए मुझे ऐसा लगता था कि मैं इसकिर्दार में fit नहीं होता हूं क्यों क्योंकि मैं बहुत पैशनेट था हूं पर ना उतना ही मेरा पैशन ना बहुत aggressive passion है और ऐसा passive aggressive ही हूं मैं aggressive passive हूं पैशनेट हूं यह तो यह तो बताता है तुम कितने अच्छे एक्टर हो तो मुझे ऐसा लगता था कि ना कि मुझे अपने अंदर एक actioneer हो दिखता है जैसे कि उसके पहले रूली वहने वैसे कि यह थे वो चंदर गुप तो warrior जब बात आती है तो हम मुझे लगता कि हाँ वो मैं कर सकता ह हम के चलित्र की बात करता है तो वो मुझे असा लगता था कि मैं से बहुत दूर हूँ और इसी लिए मुझे समय भी लगा उसको हां बोलने मुझे तीन-चार महीने पांच महीने कुछ लगे निकिल जी से बात होती रही बार-बार और उन्होंने उन्होंने ही actually convince me किया था finally कि नहीं तुम हो तुम्हें खुद नहीं पता तुम हो मुझे जो दिख रहा है तुमारे अंदर शाहिए तुम नहीं देख पा रहे हो तो I went with this conviction और उससे जाधा conviction मुझे अर्चना ने दिया क्योंकि जब यह बात हुई ना तो उसने बहुत उसको बहुत confidence था कि नहीं वो राम है वो जो राम की जो भी qualities के हम बात करते हैं वो हैं आपके अंदर और मुझे विश्वास नहीं था तो लोगों को शायद वो दिखता जैसे आपने बोला कि आप लोगों को दिख रहा था मुझे नहीं दिख रहा था तो वो मेरे लिए ना बहुत वो थी finding myself वाली ज प्लेइंग राम यह जो तुम्हारी जर्णी थी जिसमें तुम अपने आपको explore कर रहे थे वो तुमको और गंभीर कर रहा था उस character के प्रती राम के प्रती तो वो ज्यादा हमारे favor में work कर गया दूसरा कि हमने राम देखा था उससे पहले आप जो अभी जो मैंने तुमें है कि हम हर 15-20 साल में क्या कर सकते हैं तेक्निकली और थोड़ा उपर जा सकते हैं आप जितना जितना गहन research करते हैं आप उतना ज्यादा आप उसको और खूबसूरत बना सकते हैं हमारे लिए राम ना हम मतलब हमारे writers की बहुत भेंकर टीम थी सिया के नाम में researcher बोदी सच ज और राइटर्स मतलब पाठक जी के अनन नील कंधन तो ये सारे लोग थे और बहुत जब चर्चा होती थी तो ऐसा लगता था कि हम किसी कंभीर research पे बैठे हुएं और हमारे लिए बहुत serious मामला था ये तो हम तो बहुत कंविंस थे और तेक्निली मैं तुम्हें एक और ची काम लिए था कंविक्षन चैनल का ही वर्क करता है तो हम तो कंविंस थे और थे और थे पता था कि आशी इस ही और तो वह हुआ हुआ एंड वी रेली हैपी और मुझे लगता है उसके बाद या उससे पहले मेरे लिए बेस्ट राम तो मेरा ही राम था जो हम लोगों ने बन यात्रा है वही यात्रा राम की थी कि श्री राम जो थे जो हमने कहीं भी पूरी यात्रा जो हमने सिया के राम में को शार इसलिए उतना प्रासंगिक भी है कि हमने कभी भी ना अपनी सोच को एंफोर्स करने की कोशिश नहीं कि राम के उपर हमने राम की सोच को एक्स्प्ल वो हमको ही सोचने पर मजबूर करते हैं, और हमारी यात्रा को प्रगाल और बहुत सुंदर बना देते हैं, एज इंडिविज्वल्स, और मेरी यात्रा थी, मेरी यात्रा तो यही थी कि उससे निभाते हुए, अपने अंदर के रामत्व को खोजने की कोशिश करते हैं, और वो जो तत्व है आपका, जो राम का तत्व होता है, वही राम की भी आत्रा थी, हमने जो सिया के राम में कही भी है, कि वी टोल्ड स्टोरी ऑफ प्रिंस राम, बिकमिंग लॉड राम, तो वो भगवान पैदा नहीं हुए थे, पैदा तो राजकुमार हुए थे, अपने कृत्यों से, अपने जीवन से, अपने जो उन्होंने आधार बनाए, उनसे वो प् में चले और वही उनकी हम वही बात करें राम राज्या आए या राम की तरह जी हम कभी भी यह बात करते हैं, तो देश तो उनका मर्यादा पुरुशत्तम बनना थे, पुर्शों में उत्तम उत्तम बनना जो वो हुए और इसलिए भगवान माना गया उनको